Hello friends, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 11वीं का जो पेपर है अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए विज्ञान के मूल तत्व। समय आपका तीन घंटे रहने वाला है, पूर्णांक आपके सत्तर नंबर के हैं, सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं। तो आइए बिना देर के स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बताए जाएंगे, तो आप टेंशन ना लें। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है और Whatsapp ग्रुप का लिंक है, दोनों को ज्वाइन करके रखें, जिससे एग्जाम से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ वगैरह आपको टाइम से मिल सके। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, जिसमें सही विकल्प का चयन करना है। पहला है घर्षण बल है, तो चार ऑप्शन दे रखे हैं आपको, जो इसका सही उत्तर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर ए, गति प्रतिरोध बल। दूसरा है द्वितीय वर्ग के उत्तोलक में यांत्रिक लाभ होता है, तो इसका जो आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर स, सर्वता। थर्ड क्वेश्चन है आदर्श मशीन की दक्षता होती है, तो आदर्श मशीन की दक्षता होती है एक से, ऑप्शन नंबर स एक। क्वेश्चन नंबर चार है एक सरल लोलक का आवर्तकाल निर्भर करता है, तो यह निर्भर करता है लोलक की प्रभावी लंबाई पर, ऑप्शन नंबर ब इसका सही उत्तर रहने वाला है। फाइव नंबर क्वेश्चन है किसी पदार्थ को ऊष्मा देने पर पदार्थ का द्रव्यमान क्या होता है, तो द्रव्यमान में कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, ऑप्शन नंबर स आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट है सेकंड नंबर क्वेश्चन, जिसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका जीरो डिग्री को खाली जगह शून्य ताप कहते हैं, तो जीरो डिग्री को हम कहते हैं परम शून्य ताप। उत्तर सभी के साथ में दे रखे हैं, तो आप सभी को याद कर लें, फ्रेंड्सों में शेयर करना ना भूलें। सेकंड नंबर क्वेश्चन है रदरफोर्ड ने परमाणु संरचना को खाली जगह के समान माना है, तो रदरफोर्ड ने परमाणु संरचना को सौरमंडल के समान माना है। थर्ड है जल का पीएच मान होता है, तो जल का पीएच मान होता है सात। फोर है दूध एक खाली जगह तंत्र का उदाहरण है, तो दूध एक पायस तंत्र का उदाहरण है। और फाइव नंबर है रक्त खाली जगह कोलाइड है, तो रक्त प्राकृतिक कोलाइड है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, जिसमें आपको एक वाक्य में उत्तर देने हैं या फिर एक शब्द में उत्तर देना है आपको। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका आइसक्रीम में जिलेटिन क्यों मिलाते हैं, तो आइसक्रीम में जिलेटिन, यहाँ पर आइसक्रीम नहीं आएगा, यहाँ पर गलत प्रिंट हो गया है। सेकंड क्वेश्चन है गोंद जैसी प्रकृति वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं, तो यह कहलाते हैं कोलाइड।
थर्ड क्वेश्चन है, चांदी के सल्फाइड एस का नाम लिखिए। तो यह है अर्जेंटाइट। और भी काफ़ी सारे सल्फाइड हैं तो सभी को याद करके रखें आप। फोर है, बॉक्साइट के किस धातु को प्राप्त किया जाता है? बॉक्साइट से हम प्राप्त करते हैं एल्युमिनियम को। फाइव नंबर है, सूचक किस प्रकार के यौगिक होते हैं? तो सूचक होते हैं हमारे कार्बनिक यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, जिस पर आपको सही जोड़े बनाने हैं। उत्तर आपको सीधे दे रखे हैं तो आप इन्हें सीधे सीधे याद कर लें। दुर्बल क्षार होता है अमोनियम हाइड्रोक्साइड, प्रबल अम्ल होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठोस सॉल होती है मणि, जेल होता है मक्खन और बोर होता है कक्ष। क्वेश्चन नंबर पाँच है, जहाँ से आपको अथवा वाले क्वेश्चन मिलेंगे, आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, यानी कि दो क्वेश्चन मिलेंगे आपको, दोनों में से एक क्वेश्चन करना है, जो भी आपको अच्छे से आता है वही करें। तो पहला है घर्षण बल किसे कहते हैं और अथवा के साथ है घर्षण के कोई दो लाभ लिखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, परमाणु क्या है अथवा परमाणु के मौलिक कणों के नाम लिखिए। प्रश्न के साथ है ताप क्या है परिभाषित कीजिए अथवा कैलोरी की परिभाषा लिखिए। क्वेश्चन नंबर आठ है, गुरुत्व से क्या अभिप्राय है अथवा वस्तु के भार तथा द्रव्यमान में अंतर लिखिए। प्रश्न संख्या नौ है, आयास क्या होता है अथवा यांत्रिक लाभ का सूत्र लिखिए। प्रश्न संख्या दस है, आदर्श मशीन क्या होती है समझाइए अथवा प्रथम वर्ग के उत्तोलक को उदाहरण सहित लिखिए। प्रश्न संख्या ग्यारह है, मूल मात्रक किसे कहते हैं अथवा मात्रकों में वांछित चार विशेषताएं लिखिए। प्रश्न संख्या बारह है, गतिक घर्षण का नियम लिखिए अथवा लुब्रिकेंट की उपयोगिता को समझाइए। प्रश्न संख्या तेरह है, सहसंयोजक बंध की विशेषताएं लिखिए अथवा ग्रोथस का आयरन सिद्धांत लिखिए। प्रश्न संख्या चौदह है, जल के शोधन में कोलाइड के अनुप्रयोग का वर्णन कीजिए अथवा मृदा कोलाइड से आप क्या समझते हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह है, खनिजों के चार गुण लिखिए अथवा खनिज एवं अयस्क में अंतर लिखिए। प्रश्न संख्या सोलह है, उर्वरकों के उद्देश्य लिखिए अथवा अच्छे उर्वरकों की विशेषताएं लिखिए। प्रश्न संख्या सत्रह है, भारत में अयस्कों की उपलब्धता को समझाइए अथवा सूचक कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का वर्णन कीजिए। प्रश्न संख्या अठारह है आपका, तनों के भूमिगत रूपांतरण को उदाहरण देकर समझाइए अथवा जड़ें कितने प्रकार की होती हैं, प्रत्येक का वर्णन कीजिए। प्रश्न संख्या उन्नीस है, सरल यंत्रों की कृषि में भूमिका को समझाइए अथवा पेंच कितने प्रकार के होते हैं, वर्णन कीजिए। प्रश्न संख्या बीस है, कृषि में मापन के महत्व लिखिए अथवा प्लवन के नियम व शर्तों का वर्णन कीजिए। प्रश्न संख्या इक्कीस है, सरल लोलक के नियम समझा कर लिखिए अथवा न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम समझाइए। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, ऊष्मा तथा ताप से आप क्या समझते हैं, समझाइए अथवा कैलोरी मापी का वर्णन कीजिए। तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद करने हैं, एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है। लॉन्ग क्वेश्चनों के सॉल्यूशन हम आपको एक साथ करवा देंगे, तो टेंशन ना लें। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और Whatsapp ग्रुप को ज्वाइन करें जिससे आपको बहुत हेल्प मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.